हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करेंगे Cup and Handle Pattern को, ये कैसे फॉर्म होता है, इसकी इंटरप्रिटेशन क्या होती है, इसमें entry कैसे लेते हैं, इसका टारगेट क्या होता है, स्टॉप लॉस कहाँ पर सेट करते हैं, बिल्कुल इन अ सिंपल वे ताकि आपको समझ लग जाए। Cup and Handle Pattern market में उस वक्त फॉर्म होता है कि जब मार्केट में आपको एक अप ट्रेंड मिलता है, अप ट्रेंड के बाद प्राइस में एक डाउनफॉल आता है। प्राइस में डाउनफॉल आने के बाद अगेन से प्राइस ऊपर की तरफ मूव करती है और एक Cup की शेप बना लेती है, जिस तरह Cup होता है। उसके बाद एक पॉइंट पे आके प्राइस वहां से रिजेक्ट हो जाती है, जैसे यहाँ से प्राइस रिजेक्ट होगी। रिजेक्ट होने के बाद ये एक छोटा सा हैंडल बनाती है। हैंडल इस शेप का भी हो सकता है, इस शेप का भी हो सकता है और हैंडल डिफरेंट शेप्स के हो सकते हैं। वैसे यूजुअली आइडली इस शेप का हैंडल होता है, जैसे एक Cup का हैंडल होता है। तो हम इसमें entry कैसे लेते हैं? entry हम लेते हैं इस पैटर्न में after breakout of neck line. ये इसकी नेक लाइन है, ठीक है। ये जो मैंने मार्क की हुई है जहां से प्राइस रिजेक्ट हुई थी, ये इसकी नेक लाइन है। जैसे ही प्राइस में ब्रेकआउट आता है उसके बाद हम बुलिश कैंडल क्लोज को देखते हैं या तो रीटेस्ट को देखते हैं। रीटेस्ट के बाद हम इसमें entry ले लेते हैं। और इसका स्टॉप लॉस कहाँ पर होता है? स्टॉप लॉस बिल्कुल जो आपके पास बुलिश कैंडल है जिसने यहाँ पे ब्रेकआउट किया है उसके नीचे आपका स्टॉप लॉस होगा। और इसका टारगेट कैसे सेट करते हैं? लेंथ ऑफ the Cup, जितनी लेंथ है Cup की यहाँ से लेके बॉटम से लेके नेक लाइन तक, ये आपका Cup and Handle का टारगेट होता है। तो इस तरह हम Cup and Handle का टारगेट सेट कर लेते हैं। तो अब चलते हैं लाइव चार्ट पे, जहां पर मैं आपको इसकी एग्जांपल देता हूं। ये ethereum USDT का चार्ट है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मार्केट में सबसे पहले एक अपवर्ड ट्रेंड था, अपवर्ड ट्रेंड के बाद मार्केट में एक डाउनफॉल आया, ethereum में काफ़ी डाउनफॉल आया। फिर एक पॉइंट से दोबारा ethereum की प्राइस में एक बुलिश रैली आई और इसने क्या बनाया, एक Cup की शेप बना ली। Cup की शेप बनाने के बाद दोबारा प्राइस रिजेक्ट हुई और यहाँ पे एक इसने हैंडल फॉर्म किया। हैंडल फॉर्म करने के बाद इसने यहाँ पे ब्रेकआउट किया। ब्रेकआउट के बाद आपके पास जो बुलिश मूव है वो स्टार्ट होगी। entry के लिए ज़्यादातर हम क्या करते हैं, इसको छोटे टाइम फ्रेम पर भी देख लेते हैं। जैसे मैं इसको वन आवर पे चेक कर लूँगा। तो इस तरह आपने स्मॉल टाइम फ्रेम पे जाके इसको, इसकी entry को देख लेना है। जैसे यहाँ पे आपको एक अच्छा ब्रेकआउट नज़र आया है, ब्रेकआउट के बाद आप इसमें रीटेस्ट का वेट करेंगे। जैसे यहाँ पे ये रीटेस्ट हो रहा है तो इस इन पॉइंट्स पर आप entry ले सकते हैं। मैं लॉन्ग पोजीशन टूल को ओपन करता हूँ तो ये आपका यहाँ पे entry पॉइंट हो जाएगा। और स्टॉप लॉस कहाँ पर आएगा, इस कैंडल के बिल्कुल नीचे। देखें जैसे इस कैंडल ने यहाँ पे क्या किया था, ब्रेकआउट, तो बिल्कुल मैं इस कैंडल के थोड़ा सा नीचे स्टॉप लॉस रख लूंगा। और अब इसका टारगेट सेट कर लेते हैं। टारगेट क्या होता है, length of the cup, bottom से लेके नेक लाइन तक ये ट्वेंटी फोर परसेंट आपका इसका टारगेट था। तो यहाँ से मैं सेट करूँगा तो ये देखें इसने अपना टारगेट हिट किया है। तो आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पे आपके पास इस एंट्री में पर भी अगर आप एंट्री लेते हैं तो आपको 19 परसेंट की यहाँ पे मूव मिलती है with four risk to reward ratio. तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको cup and handle pattern की समझ लग गई होगी। Thank you for watching.